Ketar से इम्तियाज आलम की रिपोर्ट। Ketar प्रखंड क्षेत्र अंतर्गत परसोडीह पंडा नदी पर पुल निर्माण कार्य का शिलान्यास कार्यक्रम का आयोजन महामाया मंदिर प्रांगण में किया गया, जिसकी अध्यक्षता मंडल अध्यक्ष कन्हैया प्रसाद एवं संचालन लव वर्मा ने किया। इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि विधायक भानु प्रताप शाही को लोगों ने जोरदार स्वागत किया। इसके उपरांत शाही ने बरहम बाबा एवं मां दुर्गा की विधिवत पूजा अर्चना किया। विधायक ने गांव के बुजुर्ग विष्णुधारी बैठा राजमोहन ठाकुर, पूर्व मुखिया दशरथ गुप्ता को माला पहनाकर उन्हीं से पंडा नदी पर 4 करोड़ 18 लाख की लागत से बनने वाला पुल का आधारशिला रखवाया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए विधायक ने कहा कि परसोडीह पुल का शिलान्यास आज से पहले 3 बार हो चुका था, पर कुछ लोगों के इशारे पर संवेदक द्वारा हाई कोर्ट में मुकदमा कराकर बाधित करवाया गया। उन्होंने इस बार बहुत ही कम समय में संवेदक द्वारा इस कार्य को पूरा करवाने की बात कही। श्री शाही ने कार्यक्रम के दौरान कहा कि क्षेत्र में पंडा नदी का बहाव लगभग 60 किलोमीटर का है, जिसमें मुझे विधायक बनने से पहले 13 विधायक मिलकर 3 पुल का निर्माण करवाया था और मैं अकेला 14 पुल का निर्माण करवाया। उन्होंने कहा कि जो विद्यालय मिडिल था उसको 10+2 का शिक्षा का दीप जलाया, ताकि किसी भी बहनों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने में परेशानी नहीं हो। हमारा क्षेत्र पिछड़ा हुआ क्षेत्र था, यहाँ ढिबरी से लोग किसी प्रकार रहते थे। हमने पावर ग्रिड स्थापित कर 20 घंटा बिजली उपलब्ध कराया, जिससे खेती एवं अन्य प्रकार के कार्य आसानी से हो रहा है। श्री शाही ने कहा कि प्रखंड क्षेत्र के हर टोले मोहल्ले को सड़कों से जोड़ा जाएगा। राज्य सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि हेमंत सरकार के समय में घुसखोरी चरम सीमा पर है। प्रखंड में कुआं, पशु शेड के नाम पर मोटी रकम वसूली जा रही है। मौके पर शामिल भाजपा नेता भगत दयानंद यादव, अनिल चौबे, जीप सदस्य ज्वाला प्रसाद, मुखिया अनिल कुमार पासवान, विधायक प्रतिनिधि विक्रमा सिंह, हेमंत पाठक, बाबूलाल यादव, मुंगा शाह, वीरेंद्र प्रसाद गुप्ता, मणिलाल कुमार गुप्ता सहित अन्य लोग शामिल थे।